इतना ज़्यादा कंटेंट पड़ा हुआ है कि हम उसमें ना बीच में कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसको किसको क्या क्या चुने। इसलिए मैंने सोचा कि आपको मैं खुद चुन के दे दूंगा कि ये ये उठा के पढ़ लो, अपना टाइम बचा लो। हाय एवरीबॉडी, Reasoning के हर चैप्टर की हर वीडियो बता रहा हूँ कैसे कैसे कहाँ से करना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वैसे मैं बोलता नहीं हूँ जनरली, लेकिन अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। एम कर रहे हैं लगभग ट्वेंटी थाउजेंड लाइक्स का, देखते हैं होता है कि नहीं। और दूसरा, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Let's begin. तो सबसे पहले मैं आपको हमेशा एक बात बोलना चाहूँ, कई बार क्या होता है आप में से कई लोग कंफ्यूज रहते हो कि बेसिकली एग्जाम का उस सब्जेक्ट का सिलेबस क्या है। तो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करता हूँ, चाहे क्वांट हो, चाहे Reasoning, चाहे इंग्लिश, हमेशा सिलेबस लिख के ना अपनी वॉल पे चिपका लिया करो कि आपको पता होना चाहिए कि आपको ना इससे कम पढ़ना है ना इससे ज़्यादा पढ़ना है, बिल्कुल लिमिटेड, और जितना एग्जाम में चाहिए उतना ही पढ़ना है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपके सहूलियत के लिए भी मैं क्या करूँगा, Reasoning के पहले ये टॉपिक्स लिस्ट आउट कर देता हूँ। बेसिकली ये सारे टॉपिक्स आपके Reasoning में आते हैं एग्जामिनेशन में, critical reasoning, inequalities, alpha numeric, direction sense, syllogism, coding decoding, binary coding, input output, puzzles, seating arrangement, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके एग्जामिनेशन में आती हैं। मैं क्या करूंगा, हर टॉपिक उठाऊंगा, हर टॉपिक में आपको एक वीडियो लेक्चर दिखाऊंगा और बता दूंगा कि आप इनसे जाके पढ़ सकते हो। बेसिकली मैंने वो खुद वीडियो जाके देखी और मुझे बहुत अच्छी लगी। एक दूसरी बात और स्टार्ट करने से पहले डिस्क्लेमर दे दूं, ये मेरा एक पर्सनल रिकमेंडेशन है, मुझे खुद ही सब वीडियोस अच्छी लगी। ऐसा भी होता है कि आप में से कई लोग उन टीचर को फॉलो ना कर रहे हो या फिर किसी और टीचर को फॉलो कर रहे हो, तो बेशक आप उनको जाके फॉलो कर सकते हैं। ऐसा फ्रेंड, ऐसा भाई मैं आपका ये रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप ये देख लो, आप देखना इसको, अगर अच्छी लगे तो ठीक है, अगर नहीं लगे तो आप जिनको फॉलो कर रहे हो उनको फॉलो करते रहना, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक वीडियो से। एंड बिलीव मी गाइज, अगर मैं कुछ रिकमेंड कर रहा हूँ तो वो बहुत ही अच्छा होगा, ये आप मान के चलो। बस एक बार आप देखना जो मैं बोलने जा रहा हूँ। अच्छा, ये जो बताने जा रहा हूँ उसका सिस्टम ऑफ प्रोसीजर क्या होगा, कैसे करना होगा आपको, वो ध्यान रखिएगा। देखिए, मान लो आपने कोई लेक्चर देखा, एक डेढ़ घंटे का आप आराम से लेक्चर देखो, ठीक है, अच्छे से जो समझा रहे हैं उनको कॉन्सेप्ट को समझो, one point five x, two five x, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो वो लगा के देखो। मीन वाइल वो जो कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हैं उनको प्लीज़ नोट डाउन करते जाओ। आपके पास Reasoning की एक सेपरेट नोटबुक होनी चाहिए जिसमें आपके कॉन्सेप्ट्स या फिर कुछ नया टाइप का क्वेश्चन वो अगर करवाते हो तो उसको लिख लिया करो, जिससे आपको, आप देखो जब रिवीजन करते हो ना, सिर्फ नोट्स का रिवीजन करते हो, आप वो लेक्चर दोबारा रिवीजन रिवाइज करने नहीं जाओगे, तो नोट्स इसलिए बना लिया करो Reasoning के, ठीक है, वो बना लिया। प्लस अब जो छोटी मोटी चीज़ें हैं लाइक अल्फा न्यूमेरिक हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, सेंस हो गया, ये ब्लड रिलेशन हो गया, इनकी ना मल्टीपल प्रैक्टिस करते रहो। कैसे, एक तो आप सेक्शनल मॉक्स वगैरह लगाना, ठीक है, क्विजेस आते हैं हर ऐप पे, वो क्विज जो आते हैं तो पाँच पाँच मिनट का, पंद्रह पंद्रह मिनट का क्या है क्विज लगा लिया, पंद्रह मिनट का एक क्विज लगा लिया, तीन पजल क्वेश्चन लगा लिए, ठीक है, सेक्शनल मॉक लगा लिया। बाकी रीडिंग मटेरियल के लिए आपके पास कोई बुक होगी तो बुक से आप पढ़ सकते हैं, आपके पास PDF होगी PDF से पढ़ सकते हैं, किसी से भी आप पढ़ सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उससे पढ़ सकते हैं। प्रैक्टिस थोड़ा बहुत कर लीजिएगा, टीचर से पढ़ा, नोट्स बनाया, कॉन्सेप्ट सीखा, और प्रैक्टिस कर लिया। बाकी कहीं भी स्पेयर टाइम बैठे हो तो क्विजेस लगा लो, सेक्शनल मॉक्स लगा लो। सेक्शनल मॉक्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। जैसे जब आपका पूरा ये जब खत्म हो जाएगा तो सेक्शनल मॉक्स काफ़ी लगाइएगा। बैठ बैठ के मान लो पंद्रह मिनट का आपने पजल्स खोल लिया, वो लगा लिया, पंद्रह मिनट का सिर्फ कोडिंग कोडिंग कर रहे हैं, उसमें क्या हुआ कम टाइम में कितना कोडिंग कोडिंग बन पा रहा है, पूरे हाफ एन आवर का मतलब ट्वेंटी मिनट्स का आपने Reasoning सेक्शन खोल लिया उसमें स्पीड अप करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से करने का तरीका होगा। अब देखिए वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं क्रिटिकल Reasoning की। देखिए क्रिटिकल Reasoning में आपके ना इस तरह क्वेश्चन आते हैं, आपको पता होगा, अजम्पशंस वाले, कॉज इफेक्ट वाले, कंक्लूजन वाले, असर्शन रीजन वाले, स्ट्रॉन्ग वीक आर्गुमेंट, इस तरह क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरह क्वेश्चन के लिए क्या कर रखा है मेरिट शाइन ने, एक ये वीडियो की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है। इसमें लगभग नौ वीडियोज़ हैं और हर वीडियो एक एक घंटे की है। अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझाया है, कैसे ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं वो बताया है, और कुछ क्वेश्चंस करवाए हैं प्रैक्टिस के लिए और कुछ क्वेश्चन दिए हैं प्रैक्टिस करने के लिए। इससे बढ़िया चीज़ किसी भी वीडियो में लगभग नहीं हो सकती कि सब कुछ एक ही वीडियो में लगभग करवा दिया है। इस तरह से नौ वीडियो हैं और हर टॉपिक को डिटेल में डिस्कस किया है। तो you can watch this playlist, बहुत अच्छी प्लेलिस्ट है, मैं लिंक डाल दूंगा, अदरवाइज आपको दिख रहा होगा, आप जाके विजिट कर लो। दूसरा हम बात करते हैं इनइक्वालिटीज और कोडेड इनइक्वालिटीज। देखो आपके जो एग्जाम्स हैं उसमें जब ईजी लेवल क्वेश्चन आते हैं तो इनइक्वालिटी ईजी आपको पता है किस तरह की होती है, और एक होती है आपकी कोडेड इनइक्वालिटीज जो कि एग्जामिनेशन में आजकल आ रही है पीओ क्लरिकल में। तो सबसे पहले इसमें क्या है कि जो कोडेड इनइक्वालिटीज का ये जो वीडियो है, अंशुल सैनी सर हैं, ये बैंकर्स पॉइंट पे हैं, इन्होंने अच्छे समझा रखा है। और इसी वीडियो में इन्होंने नीचे लिंक दे रखा है कि जो आपकी इनइक्वालिटी वाली वीडियो है, आप ना इनइक्वालिटी वाली वीडियो के लिए बहुत ही, आप कुछ ना करो, आप यूट्यूब पर सबसे पहले टाइप करो इनइक्वालिटीज Reasoning ट्रिक्स, और सबसे पहले ये जो वीडियो आएगी ये अंशुल सैनी सर की, इस पर 2.1 मिलियन व्यूज हैं, ठीक है, इक्कीस लाख लोगों ने देखा है। एक मिनट में पाँच मार्क्स कैसे इनइक्वालिटी पे करें, इन्होंने जिस तरीके से बता रखा है वो जो गेट वाला तरीका है वो बहुत ही बेस्ट तरीका है, बहुत ही बढ़िया तरीका है। और इसी के बेसिस पे इन्होंने कोडेड इनइक्वालिटी सिखा रखी है, ठीक है, जिसमें इन्होंने एक एरो मेथड की बात की है और मुझे सच में बहुत अच्छा मेथड लगा, उस तरीके से आपको करना चाहिए। सो ये दोनों वीडियो आप बैंकर्स पॉइंट के अंशुल सैनी सर हैं, इनकी देख लेना, मैं नीचे लिंक भी दे दूंगा और आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा। मैं कोशिश, मैंने एक चीज़ और इस वीडियो को बनाने के तहत मैंने एक कोशिश और भी की है कि जितने सारे मैं आपको टॉपिक्स बता रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ टीचर्स आप बहुत लिमिटेड रखूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा टीचर से पढ़ोगे तो सबके तरीके आपके मिक्स हो जाएंगे। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ दो या तीन टीचर ही क्या ही लगभग पूरा आपको सिलेबस दिखा दूंगा। तीसरा जो आपका ये है अल्फा न्यूमेरिक और डायरेक्शन सेंस टेस्ट, ये भी आप इनसे कर सकते हो, ये वीडियोस आपको दिख रही हैं, इन वीडियो से कर लेना, बहुत अच्छा समझाया है। और बेसिकली मैं आपको सबसे बताऊं तो अल्फा न्यूमेरिक और डायरेक्शन सेंस में बहुत ज़्यादा कोई तीर वाली चीज़ नहीं है, किसी से पढ़ लो, ठीक है। ये तो मैंने अब बता दिया कि आपको कुछ नहीं आता तो आप इससे सीख सकते हो, और प्रैक्टिस आपको करनी है मॉक्स वगैरह से, जहाँ से भी आप करते हो, ठीक है। दूसरा आपको जो प्रॉब्लम आता है वो सिलोजिज्म क्या आती है, तो सिलोजिज्म क्या है ना, क्वेश्चंस काफी अच्छे से डाल रखे हैं। मैं इस वीडियो को बैठ के 1.5 पर लगा के देख रहा था और यही मैं देखना चाहता कि क्वेश्चन सही डाल करवा रखे हैं नहीं करवा रखे हैं, क्योंकि सिलोजिज्म में क्या होता है ना, सिलोजिज्म में आपको पता है बहुत सारे कॉन्सेप्ट होते हैं, ठीक है, वेरी फ्यू, मोर और लेस, ये सब जो कॉन्सेप्ट होते हैं ना, इस तरह क्वेश्चन अगर किसी ने करवा रखे होते हैं तो वो टीचर अच्छा है, मैं इनको रिकमेंड कर रहा हूँ। अदरवाइज आप किसी से भी पढ़ते हो गाइस, उससे भी पढ़ो आराम से, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मैं आपको बस रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप इनसे पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये तीनों टॉपिक आपने इनसे कर लिए, इनइक्वालिटीज, अल्फा न्यूमेरिक और Syllogism. Now coming to coding decoding और एक तरह की बाइनरी कोडिंग जो होती है, जो कोडिंग डिकोडिंग और बाइनरी कोडिंग वाले ये जो आपके अड्डा वाले टीचर हैं सौरभ सर, इन्होंने जीरो टू हीरो का ये लगभग एक वीडियो करा रखा है, इस पर लगभग पाँच लाख छः के आसपास व्यूज़ हैं, तो वो वाला देख लेना। एक एक घंटे का दोनों वीडियो है, इसको दोनों को आराम से वन पॉइंट सेवन फाइव पर लगा के बैठ जाना। मैं खुद टू एक्स पर लगा के बैठा था और क्वेश्चन देख रहा था किस किस तरह क्वेश्चन करवा रखे हैं, तो बेसिकली क्वेश्चन ठीक ठाक डाल रखे हैं बाइनरी कोडिंग के भी और आपके न्यू पैटर्न के जो कोडिंग डिकोडिंग है उनके भी। तो ये सारे क्वेश्चन आप इनसे कर लेना। कमिंग टू इनपुट आउटपुट की वीडियोस, नाउ इनपुट आउटपुट के जो वीडियोस हैं वो आप सर राधे सर से कर सकते हो, या फिर ये जो बैंकर्स पॉइंट मैंने बोला था इनके चैनल पर भी पड़ी हैं, आप इनसे कर सकते हो। दोनों की अच्छी है, मैंने दोनों को उठा के देखी, दोनों का तरीका सही है, ठीक है। तो लास्ट में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं वो है आपके पजल्स और सीटिंग अरेंजमेंट। तीन ऑप्शन दूंगा मैं आपको, ठीक है। एक तो आपके हो गए राधे सर, इनका पजल्स और सीटिंग अरेंजमेंट कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा होता है। एक आपके हो गए ankush lamba, जिनकी मैं थाउजेंड जो सीरीज़ है वो पजल वाली, वो मैं हमेशा आप लोग को कई बार रिकमेंड करता हूँ कि आप उनसे पढ़ो या ना पढ़ो, लेकिन वो जो थाउजेंड पजल वाली सीरीज़ है ना वो यूट्यूब पर पड़ी हुई है, वो पढ़ के आप। तीसरा मैं बोलता हूँ कि जो अड्डा के कुछ टीचर्स हैं जो सौरभ सर हैं, उन्होंने भी कुछ पजल वगैरह करा रखे हैं, तो आप उनको अगर फॉलो करो तो उनको फॉलो कर लो। इन तीनों में से किसी एक को ही फॉलो कर लो, किसी एक को भी, ठीक है, लेकिन एक ही टीचर को कोशिश करना करना और वो अंकुश ला, ankush lamba वाली वन थाउजेंड पजल सीरीज को जरूर कर लेना। क्या है कि हर तरह के क्वेश्चन लगभग उन्होंने डिस्कस किए, उससे क्या होगा कि आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चन करने को मिल जाएंगे, इस बात का आप ध्यान रखना। तो ये था पूरा मेरे ख्याल से लगभग टॉपिक। आई होप मैंने सब कुछ कवर कर दिया होगा, कुछ अगर रह गया होगा तो आप मुझे बता देना। ये बाकी आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, ट्वेंटी थाउजेंड जैसे लाइक कंप्लीट होंगे मैं खटाक से सिमिलर टॉपिक पे सिमिलर वीडियो इंग्लिश के लिए आऊँगा, तो शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंडों के साथ और चैनल पर नया हो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है, वो बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, इससे आपको अपडेट मिलती रहेगी। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a great.